तो इस चैप्टर के स्टाड़ी वहां से नहीं होती जहां से हमारा पिल्ला चैप्टर खत्म होता है इस चैप्टर के स्टाड़ी होती है और हमें दिखा जाता है साइन टेक्ट फैक्टरी पार्क को जहां पर हमें यूंग सी को दिखा जाता है जो लिन के पास मिश्टर लिन क जिसे मजाग तो मत उड़ाइए और आपको क्या पता कि मैंने हापर वस्टाई कोई सट करने में कितनी जादा मेहनत की है वसे मिश्टर लिन हान ने मुझे इस बारे में बताया था कि आप मुझे यहाँ पर बुला रहे हैं और आप मुझे से मिलना चाहते हैं तो वह आपको मुझे से क्या जूद पढ़ गई और वैसे भी आगर आपके पास कोई काम हो मेरे लिए तो आप मुझे बस ओर्डर करिए जिसके बाद हमें दिखा जाता है कि लिन वहाँ पर उसके छान के पास आता है और वो काफिया गफट तरीके से योजना को बताने लगता है मतलब इतना जाता गफट कि उसके बारे में हमें भी कुछ नहीं बताया जाता और यहाँ यह सुनकर तो यूंग से एकदम सौक कि Mr. Linn आगरकार क्या मुझे सारी चीज़े करना जरूरी है जिस पर Linn कहता है कि और क्या नहीं तो तुम्हें मैंने यह जब क्यों बताया और वैसे भी थोड़ी नहीं मैं तुम्हें जोक सुनाने के लिए सिर्फ यहाँ पर बुलाऊंगा और ऐसे कहते हैं लिन वहाँ से जाने लगता है और वो जाते वक्त भी यूंग से कहता है कि तुम अपने प्ले को प्रिपेर कर लो मैं आपर देखना जाऊंगा कि तुम्हार पर देखकर लिन को काफी दख खुजती और वहले इंसे कहती है कि मिश्टर लिन आखर क आर आप और यहां पर आप मुझे पता दे तो मैं बाहर आपका इंतजार कर रही होती पहले से ही जिस पर लिन कहता है कि नहीं नहीं तुम्हें ऐसा करने की कोई विजरोत नहीं थी और वैसे भी मैं तो यहाँ पर इतने दिनों के बाद यहीं देखने के लिए आया था कि आखरकार अभी फैक्टरी के अंदर चीजे किस तरीके से चल रही है जिस पर जिंग दोड़ते हुए लिन की तरह आने लगती है और वो आते वक्त कहती है लिन से कि वैसे अभी फैक्टरी के अंदर कुछ ज़्यादा इदना बड़ा भी नहीं हुआ लेकिन ज़्यादा टाइम तक यह साइन टेक फैक्टरी हमारे पास नहीं रहने वाली जिंग ऐसा कहते हैं लेकिन वो अचानक से लिन को क्रोस कर जाती है जहां इस चीज़ को तो लिन को उमीद ही नहीं थी कि अकरकार यह करना ही क्या चाती है बट चीजे तो यहाँ पर तब बदल जाती है जब वो सीधा ही दरवाजे के पास जाकर कुंटी लगा देती है एक तरीके से कहा जाया तो वो दरवाजे को लॉक कर देती है और जिंग तरवाजी को बंद करते हुए कह रही होती है कि यहाँ पर साइंटेक फैक्टरी की वरकसॉप और इसी के साथ साथ वेयर हाउस भी कोर इंटिट्यूट के अंडर है और यहाँ पर उनके लोग ही इन चीजों को मैनेज करते रहते हैं और इसी के साथ अगर मैं यहाँ पर सेप्टी इसी उसकी चेकिंग करने की बात करूंगी मिना तो इस चीज के लिए पहले ही रोग देंगे और वरकसॉप और वेयर हाउस उनके पास होने के वज़े से न वो एक टाइफ से मुझे आउटसाइडर ही समझते हैं और ऐसे कहते हुए जिंग जैसे ही पीछे मुड़ती है वो काफी जाद ही क्यूड तरीके से लिन से कहती है कि इन सारी चीजों की वज़ा से हम मेरे पास यहाँ पर कोई भी काम नहीं रह गया और मैं सारा दिन वैसे खाली पड़ी रहती हूँ तो क्या आप मेरे लिए भी कोई वर्क नहीं अरेंज गर सकते क्योंकि अगर यह होगा ना तो मैं इसे जरूर करना चाहूंगी और वैसे भी इस तरीके से काम करते हुए मुझे कभी अभी ऐसा लगने लगता है ना कि मैं आपर बस कोई काम नहीं करती बलकि बैठे बैठे दिन पर फिरी में बस सेलरी ही लेती रहती हूँ जिस पर लिन कहता है कि अगर ऐसी बात है तो तो फिर तुम इसके अंदर इतनी ज़्यादा जल्दी क्यों करना चाहती हो और वैसे भी हमारा साइन्टेक का बिजनास जो की कोर इंटेस्टी के तरफ से है वो चलती ही समापत हो जाएगा तो मुझे लगता है कि ज़्यादा देर के लिए तुम्हें यहाँ पर रहने की जरूत नहीं पड़ेगी फिर जिस पर हमें दिखा जाता है कि जिंग लिन के काफ़ ज़्यादा ही करीवा जाती है वो भी कुछ गलती रादों के साथ और वाल इन से कहती है कि मिश्टर लिन मैं हबर बस सारा दिन बैठी रहती हूँ और फिरी मैं सैलरी लेती रहती हूँ इस वज़ा से मुझे एज़ा करते हूँ बहुत जादा बुरा लग रहा है तो मैं यहाँ पर इस चीज़ को किसी ना किसी तरीके से तो पे करना ही जाओंगी परचिंग ऐसा कहने के बाद कुछ इस तरीके के इसारे करती है जिससे यह बाद तो पूरी तरीके साफ ही हो जाती है कि इस लड़की की राते बिल्कुल भी नेक नहीं है जिसके बाद हम देखते हैं अगले ही पल जिंग वहाँ पर लिंग को किस कर देती है जो कि एकदम अचानक से ही हुआ था जिसके बाद हमें दिखा जाता है कि लिंग को सीधा ही किसी सर्फेस के उपर धका देता है जिसके बाद हम देखते हैं लिंग की स्माइल को जो कि बिल्कुल भी नेक नहीं लग रही थी और वो ऐसी स्माइल करते हुए कहता है जिसके बाद हमें सीधा ही एक घंटे बाद का सीन दिखा जाता है जहां पर लिंग जैसे दरवाजा खोलता है इसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ पर दरवाजी के बार पहले सैससा और उसके साथ उसके सिकरेटरी करणे हूं धाँ धी यहां पर प्यारे में कुछ भी नहीं समगहा हुआ लगता है इसने मंट के अंदर कहती है कि क्या मतलब था इसका दरवाजा खुला रखने से जिसके बादे में दिखा जाता है कि तभी साउस यानियों गुछ से मैं आ जाता है और वो लिन से कहने लगता है कि आकर कार मैं कब से यहां पर खड़ा हूं रिची के सास्ता है क्या वो तुम ही ही तो मेरी है तो मैं नहीं चाहता कि तुम लोग से गंदा करने के लिए जाओ और वैसे भी बस तुमने यहां पर वेर हाउस और इसी के साथ साथ वरकसौप को ही अपने अंदर लिया है बल्किस के बावजूद कैफेटरिया और टावलेट वो अभी भी मेरे अंडर ही आते हैं तो मैं अपने अंडर आने वली चीचों को तब तक यूज नहीं होने दूँगा जब तक मुझे उसकी पूरी पैमेंट नहीं बिल जाती और वैसे मेरे पास बिल्कुल ही पैसे नहीं और मैंने 100,000 यूवान को यहां पर ऐसा ही खर्च कर दिया है जिसके बाद मैं दिख है कि तो हमारी वर्करों की तरह नहीं यह तो है पर नॉर्मली आ जा सकती है वहां पर जिस पर लिन कहता है कि हो अगर ऐसी वात है तो तुम अपने वर्कर का ध्यान रखो और वैसे भी से तुमने नहीं बलकि मैंने हार किया है और तुम दुबारा से पने कॉंट्रेक्ट को ुठा और दुबारा त्युकर देखलो तरह चे नहीं बलकि मिला मेरा और वर्करों गर और उसके बीला नहीं पर इसके ओझसे उसके बाठोपा पार साइको है आखिरकार कोई ऐसा कैसे कर सकता है और यह हर पर पैसा गतम होने के बाद ना कोई ना कोई चीज़ लेकर चला ही आता है मुझसे पैसा पाने के लिए और अब तो सच में इसने हदी कर दी आखिर काफेटीरिया और टौलेट के आगे सिक्यूरिटी गाट कौन लगाता है मुझे सबन नहीं आता है कि एसी जगह पर भी सिक्यूरिटी की हुए जिसके बाद हमें दिखा जाता है कि मुझे लगता है कि आपको ऐसा करने से पहले वेरहाउस के अंदर चल कर सारे वरकर से इस बारे में पहले बात कर लेनी चाहिए और उनसे एक साउस यानू और उसके से करेटी के साथ इस बारे में अलगी बात है जहां पर साउस यानू की से करते हुए लिन से कह रही होती है कि मिस्टर साउवागर कारीय कदा बहुत बड़ा बेहुकूफ है क्या जोंकि हर्दवार पैसे कदा मुझे बादना सीधा ही मूठा कर यहीं ऐसे लोगों के साथ ना तो मेरा एंकाउंटर कई बार हो चुका है और कई दवा मैंने ऐसे लोगों को बहुत अच्छा सावक दिया है और अब इसके साथ भी होई होने वाला है मैं इसके लोगों के आगे ही इसकी बहुत पूरी पेज़ेती करूँगा जिसके बाद इसे प भी नहीं छोड़ूंगा जिसके बाद इसे पूरी की पूरी फैक्टरी को ही मुझे दिना पड़ेगा जिस पर हमें दिखा जाता है कि उसकी सिक्रेटरी यहाँ सुनकर एक स्माइल करती है और वहां सते हुए कहती है कि मिस्टर साओ आप बहुत जादा कमाल के मुझे है कि नह के लिए आए है कि हमारे विए पर किस तरीके का चल रहा है जिस पहली नजदेवे कहता है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं को प्लैन करते हैं और दो महिने के बाद वापस आएंगे वहां से सावजियाने को जो कि इंसारी चीजी को दे यहाँ पर करने के लिए आया ही क्या है और वैसे भी यहाँ पर हमारे बीच बात किस चीज़ की हुई थी और यहाँ पर आने के बाद बात किस चीज़ की कर रहा है और आप क्या है यहाँ के सारे वरकर्स को यहाँ से भगाना चाहता है क्या लेकिन तब हमें यूंग सी को अपकी इस तरीकी की बात करने की कोई विजरूत नहीं है जिस बात को सुनकर लिन कहता है कि ठीक है अगर ऐसी बात आधना तो यंग से सुनो जोगे हमारे पास चार वेरहास पड़े हुए है ना उसे मैंने चेक किया है और उसके अंदर बहुत सारे सामान पड़े हुए है तो तुम उन सामान को बेच दो और मुझे एकिन है कि उनसे काफी अच्छे कासे पैसे हमें मिल जाएंगे और ऐसा के टेविलिन पेचे मुड़ता है और वह साउस जिस बात को सुनकर तो साउस यह नो गवरा जाता है और वह पने मन के अंदर कहता है कि अगर कार इस परसन को अभी मेरे से क्या चाहिए और यह इस तरीके से अब ऐसी बहकी-बहकी बाते क्यों कर रहा है और इसे के साथ इस चाप्टर का एंड यहीं पर होता है